राम राम, जय मां भारती, जय हिंदुस्तान। आप सभी का मेरे YouTube channel Sach Se Sakshatkar Murari Mishra में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। कल भारत के शानदार ऐतिहासिक लोकसभा चुनाव 2024 का रिजल्ट आया। आशा के अनुरूप और मेरे आकलन के अनुरूप ये आकलन परफेक्ट 100% नहीं रहा, जिसके लिए मैं आपसे बहुत खेद व्यक्त करता हूं। लेकिन क्या मेरे मोटा माटी आकलन गलत हुए? नहीं। आपको मैं बहुत संक्षेप में कुछ बातें बताना चाहता हूं। देखिए आप, मैं छत्तीसगढ़ में रहकर आकलन के आधार पर विश्लेषण बताता हूं, मैं कोई सर्वे नहीं करता। देखिए, कई लोग कमेंट्स करते हैं कि आपका सर्वे ऐसा था, आपका सर्वे ऐसा था। मैं सर्वे नहीं करता हूं। आपको मैं बता दूं, मैं राजनीति का एक मेरा शौक है, राजनीति का एक समझ है, ग्राउंड के बारे में मैं जानता हूं, हिंदुस्तान की राजनीति में मैं बहुत ज़्यादा रुचि रखता हूं। मेरा उस एरिया में जहां के बारे में बताता हूं वहां की मेरे को ग्राउंड रियलिटी पता रहती है। ना तो मैं गांव-गांव, खेत खार, शहर जाकर सर्वे करता हूं और ना मैं ओपिनियन पोल लेता हूं। मतलब मैं जनता से, आम जनता से मैन टू मैन कोई सैंपल साइज में बात नहीं करता और एग्जिट पोल तो मैं करता ही नहीं हूं। आपको बता दूं, मैं करोड़ों अरबों रुपया खर्च करने वाले एग्जिट पोल फेल हो गए या ज्यादातर एग्जिट पोल 90% एग्जिट पोल जो पौने चार सौ, चार सौ सीट दे रहे थे मोदी जी को, वो जब फेल हो गए तो निश्चित रूप से मेरे आकलन में भी गलती हुई है। लेकिन उसके बाद भी मैं छत्तीसगढ़ का सटीक आकलन विश्लेषण देने के बाद हिंदुस्तान के लोकसभा में कहां-कहां मेरे से सही जानकारी दी गई, कहां मेरा आकलन सही था, कहां गलत था, आप उसके बार मिलान करिएगा। मैं आपको बताता हूं कि जम्मू कश्मीर में मेरा आकलन सटीक बैठा। दिल्ली में देखिए आप, आम आदमी पार्टी और congress के एक होने के बाद भी मैं बोला कहीं कोई लड़ाई नहीं है, कहीं कोई सातों सीट मैं बोला था भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, सातों सीट भारतीय जनता पार्टी जीती। उत्तराखंड मैं बोला था कि पांचों की पांचों सीट कहीं कोई लड़ाई नहीं, भाजपा जीतेगी, भाजपा जीती। इवन हिमाचल प्रदेश में मैंने high profile seat Kangana Ranaut जीतेगी बोला था, आप देख लीजिए वो भी कंगना रनावत भी हिमाचल प्रदेश की चारों की चारों सीट भारतीय जनता पार्टी जीतती है। देखिए सबसे बड़ा, सबसे बड़ा मेरा आकलन का देखिए आप सटीक उड़ीसा में भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनेगी और दोगुना से तिगुना, दुगुना सीट से ज्यादा सीट पाएगी। मैं बोला था आठ सीट से मतलब सोलह सीट से ज्यादा पाएगी, वो एकदम सटीक बैठा। आप ये देखिए, आप आंध्र प्रदेश में मैं एकदम सटीक मेरा आकलन हुआ, मैं बोला था कि वाईएसआरसीपी बुरी तरह चुनाव हारेगी और चंद्रबाबू नायडू और bjp और पवन कल्याण की पार्टी एक तरफा चुनाव जीतेगी। आप सुन लीजिएगा, आंध्र प्रदेश का भी सुन लीजिएगा और अंतिम मेरा जो मैं आंकड़े बताया था उसको आप सुन लेना। मध्य प्रदेश में मैं स्पष्ट बोला था कि इस बार कमलनाथ जी चुनाव हार सकते हैं। 28 प्लस माइनस वन में बोला था, बहुत शानदार तरीके से विश्लेषण किया था मैं छिंदवाड़ा में कि पैंतीस हजार से पिछला चुनाव जीतने वाले नकुलनाथ जी कमलनाथ के बेटे इस बार चुनाव हार सकते हैं। ये भी मेरा hundred percent, ninety nine hundred percent मेरा सटीक बटा मेरा आकलन। छत्तीसगढ़ में आप माफ करना, मैं ग्यारह शून्य बोला था, हालांकि मेरी इच्छा थी कि दस एक बोलूं, लेकिन आपको बता दूं मैं टेन प्लस माइनस वन मैं बोलना चाह रहा था, लेकिन दस शून्य बोला। इसमें भी मैं एक डिटेल बताऊंगा आपको। मैं बता रहा हूं, कोरबा सीट जो सरोज पांडे जी हारी, वो आखिरी का तीन चार दिन का चुनाव था, जब गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के वोट सत्तर से अस्सी परसेंट वोट चरणदास महंत जी बहुत शानदार तरीके से मैनेज किए और सरोज पांडे जी उस मैनेजमेंट को संभाल नहीं पाई अंतिम का तीन चार दिन का ये। और मैं जो ध्यान रखना, मैं जो भी आकलन दिया था, जो भी आपको आंकड़े बताया था, ये वोटिंग के आठ दस दिन पहले के आंकड़े थे। कोरबा का आकलन मेरा, जबकि आपको बता दूं मैं सरोज पांडे चुनाव जीत रही थी, ये भी आपको बता दूं। खैर इसके बारे में आपको मैं डिटेल बताऊंगा। गुजरात 25 प्लस माइनस वन बोला था मैं, याद करना आप। और ये भी बोला था कि साबरकांठा की सीट भारतीय जनता पार्टी हार सकती है। आप देख लीजिए गुजरात मेरा आकलन सुन लेना आप, साबरकांठा में बहुत जबरदस्त congress लड़ रही है, ये मैंने बोला था और वही हुआ। एक सीट गुजरात में पिछले दो चुनाव के बाद पहली बार एक सीट गुजरात में भारतीय जनता पार्टी हारी। आपका केरल में सुन लीजिए आप, केरल में मैं बोला था दो सीट में भारतीय जनता पार्टी तगड़ा चुनाव लड़ रही है, जबरदस्त, और दो सीट जीत सकती है बोला था मैं। एक सीट दस ग्यारह हजार से हारी बस, कौन सी? त्रिवेंद्रम की, तिरुवनंतपुरम की। लेकिन गोपी जी चुनाव जीत सकते मैं बोला था, त्रिशूर से गोपी जी खुले जीते और आपका वहां पर खाता खुला। हाँ, तमिलनाडु में मेरे से गलत हो गया, एक सीट पीएम के जीतते जीतते हार गई, लेकिन शानदार चुनाव लड़ी भारतीय जनता पार्टी। इसके बारे में भी मैं आपको डिटेल बताने की कोशिश करूंगा। नॉर्थ ईस्ट और आसाम में देख लीजिए आप, सीट बढ़ेगी बोला था मैं, जबरदस्त मेरा आकलन सही साबित हुआ और त्रिपुरा की दो सीटों के साथ, अरुणाचल प्रदेश की दो सीटों के साथ, आपका आ, आ, मणिपुर में एक सीट के साथ साथ आसाम में पूरा रिटेन करती है भारतीय जनता पार्टी, कहीं कोई लाश नहीं होता। बल्कि मिजोरम में जो जेपीएम जीती वो एनडीए के साथ थी। उसी तरह से सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा जो जीता विधानसभा और एक सीट जो लोकसभा जीता, ये भी एनडीए के साथ आएगा, आप देख लेना। बिहार, बिहार में मैं निश्चित रूप से बोला था कि एनडीए की सीट कम होगी, पांच छह सीट कम हो सकती है, इसका भी लगभग मेरा आकलन सही सटीक बैठा। कर्नाटक में मैं ईमानदारी से कितना सही बोला था कि कांग्रेस की सत्ता में आने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी को बहुत ज्यादा नुकसान नहीं है। जेडीएस और वो मिलकर 21-22 सीट जीते हैं, मात्र मेरे ख्याल से छह सात सीटों का ही नुकसान, छह सात नहीं तीन चार, क्योंकि 25-26 तो थी ही। इस प्रकार से आपका कर्नाटक भी मेरा सटीक बैठा। तेलंगाना फिर सुन लीजिएगा आप, डबल सीट जीतेगी बोला था मैं, जबकि अभी वहां सरकार बनी है, चार सीट जीती थी मैंने, आठ सात आठ सीट का आकलन बोला था, आप सुन लेना तेलंगाना में यह भी मेरा आकलन सटीक बैठा। केंद्र शासित प्रदेश में मेरा आकलन एकदम सटीक बैठा। मैं लक्षद्वीप बीजेपी हारेगी बोला था, हारी। अंडमान बीजेपी जीतेगी, जी बीजेपी जीतेगी। पुडुचेरी प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है, वही हुआ। आपका दादर नगर हवेली या दमन दीव बीजेपी जीतेगी, जीती। आप देख लेना प्लस माइनस करके मेरा केंद्र शासित प्रदेश का भी आकलन मेरा सटीक बैठा। हाँ, झारखंड में मेरा 12 प्लस माइनस 2 बोला था मैं, जहां पर 9 सीट भारतीय जनता पार्टी 9-10 सीट जीतती है, 4 सीट दो दो और दो, दो जेएमएम और दो अभी खैर अंतिम आंकड़ा मेरे पास नहीं है, लेकिन यहां का भी मेरा आकलन सटीक बैठा। अब माफी के साथ मैं गलती कहां हुआ, मैं जबरदस्त गलत हुआ उत्तर प्रदेश में, बहुत गलत हुआ। और उसका सबसे बड़ा कारण आपको मैं बता रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी का वोटर वोट देने नहीं निकला और जो राजपूत समाज नाराज हुआ और कुछ मामले में मायावती के वोट सपा की ओर गए और अखिलेश यादव ने शानदार प्रत्याशी उतारा, एम वाई समीकरण जबरदस्त कूद कूद के वोट डाला और भारतीय जनता पार्टी के वोटर घर से नहीं निकले, अति आत्मविश्वास में बने रहे कि भाजपा की सरकार बनी रही है। मैं फेल हो गया बंगाल में, यहाँ पे 6 सीट भाजपा की कम हो गई, मैं ज्यादा सीट बढ़ेगी बोला था, यहाँ पे भी मैं फेल हो गया, मेरा आकलन गलत हो गया। मैं राजस्थान में भी गलत हो गया, मैं 2-3 सीट कम बोला था, यहाँ पे लगभग 10-11 सीट कम हो गई। उसी तरह से पंजाब में मैं ये बोला था 2 सीट भाजपा के पास थी, गुरदासपुर होशियारपुर, लेकिन भारतीय जनता पार्टी यहाँ शून्य हो गई, यहाँ पर भी मैं मेरा आकलन गलत हुआ। और हरियाणा, यहाँ पर मेरा आकलन गलत हुआ। ध्यान दीजिए आप, आप समझने का प्रयास करिए, मैं छत्तीसगढ़ के एक छोटे से गांव, एक छोटे से कस्बे में बैठ के आकलन करता हूं, अपने राजनीतिक समझ के आधार पर, राजनीतिक पकड़ के आधार पर, राजनीति के खेल सह और मात को समझते हुए मैं आकलन करता हूं। जब देश के बड़े बड़े एजेंसी जो पाँच पाँच छः छः लाख, आठ आठ लाख, दस दस लाख सैंपल कलेक्ट करके गलत साबित हुए, उनका ओपिनियन पोल गलत हुआ, उनका एग्जिट पोल, देखिए एग्जिट पोल तो साइंटिफिक होता है, जो वोट दे के निकलते हैं उनसे पूछा जाता है, और आठ आठ दस दस लाख छह छह लाखों से पूछे तब एग्जिट पोल गलत हो गया। तो माफ करिएगा, कुल मिलाकर तीन छह से छह स्टेट में मेरा आकलन गलत हुआ, इसलिए भारतीय जनता पार्टी की सीट कम हो गई और एनडीए की सीट कम हो गई। लेकिन बहुत बड़ी बात मैं बोला था कि narendra modi ji prime minister बनेंगे। एनडीए जो चुनाव के पूर्व गठबंधन था वो पूर्ण बहुमत के साथ आया, बीस सीट ज्यादा के साथ आया। और एक बात और बता दूं, जो अन्य में भी हैं सत्रह अठारह, उसमें से भी बारह तेरह लोग एनडीए के साथ जाएंगे। चार सीट जो आंध्र प्रदेश की है, जगन्ना की, वाईएसआरसीपी की, वो भी एनडीए के साथ जा सकती है। आप मान के चलिए शिवसेना उद्धव ठाकरे का भी इंतजार करिए, वो भी कहाँ जा सकते हैं। बहुत फेरबदल होगा। पांच साल बहुत अच्छी ये सरकार चलेगी, मोदी जी की चलेगी, ऐतिहासिक निर्णय होंगे। मैं मोदी जी को पुनः यशस्वी प्रधानमंत्री को जीत की, एनडीए की जीत की बहुत बड़ी बधाई, शुभकामनाएं देता हूं। अगर मोदी जी का नाम नहीं होता तो इतनी सीट नहीं आती, अगर योगी जी का नेतृत्व होता तो उत्तर प्रदेश में सात आठ सीट भी आना मुश्किल था। तो जितनी भी सीट आई उत्तर प्रदेश में योगी जी के कारण आई। और हिंदुस्तान में अगर चंद्रबाबू नायडू जी जीते तो मोदी के कारण जीते, अगर बिहार में नीतीश कुमार जी जीते तो आपका मोदी जी के कारण जीते, शिंदे जी जीते तो मोदी जी के कारण जीते, अजित पवार जीता तो मोदी जी के कारण जीता। जितने भी गठबंधन जीते उस स्टेट में, तो उसमें मोदी जी का बहुत बड़ा योगदान और उनका आ, लोकप्रियता था। मैं पुनः आपको बोलता हूं कि तेईस चौबीस राज्यों में मेरा आकलन सटीक बैठा। हाँ, छह बड़े राज्यों में गलत हुआ, जिसके लिए आप आ, मुझे खेद है। आप निश्चित रूप से इस बात को समझेंगे। जब एग्जिट पोल और आकलन गलत हो गए तो आ, आ, सर्वे और एग्जिट पोल गलत हो गए, तो ये तो मेरा सिंपल आकलन था, ये गलत हो सकता था, आगे भी हो सकता है सटीक ना हो। ये आकलन विश्लेषण आपको कैसा लगा आप जरूर बताइए और कमेंट्स करके बताइए कि मेरे को और किस तरह का सुधार करना चाहिए। कृपया मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर करिए, लाइक शेयर और फॉरवर्ड हिंदुस्तान के सभी ग्रुप में करते रहिए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत माँ।